हेलो गाइस गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग गुड मॉर्णिंग आल आफ यू आप लोग कैसे हैं आई होप आप अच्छे होंगे आज हम आप लोगों को विश्व भूगोल के बारे में थोड़ा जनकारी देना चाहरे हैं विश्व के परवत के बारे में बताएंग अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब सेर करें और आपको ये वीडियो लाश्ट सक देखने हैं लाश्ट में कुछ हम आपको इंपोटेंट कुश्चन बताएंगे ठीक है दोस्त मेरे माधीप माधीप कितने हैं विश्च में माधीपों की संक्या कितनी है सभी मैधपूर प्रेश्चन है जो सबसे पहले हम आप लोग माधीप बताने लिए हैं सबसे बड़ा फिर सबसे छोटा बड़े से छोटे क्रम में ठीक है मेरा एसिया माधीप सबसे बड़ा है उसके बाद अफरीका माधीप है उसके बाद उत्तर अमेरिका माधीप है फिर दचली अमेरिका माधीप है अंटार्ट का माधीप है यूरोब माधीप है औस्टिलिया माधीप है सबसे छोटा माधीप है मेरा औस्टिलिया माधीप है आपको यह दिख भी रहा होगा यह उस्टिलिया माधिप अश्च का मादीब है अब किस मादीब में कितने देश है अब फृप मादीब में में तो टल 54 है यूरोप मादीब में कितने में पचास हैं किस माधीब में कितने देश हैं यह हमने आपको बताई दिया है उसके अंटार्टिका को छोड़कर इन सभी माधीबों पर परवत पठार पाड़ियां और मैदन पाए जाते हैं जिसमें से यूरोप माधीब में यूरोप में उसके संपूर छेटपल में सबसे ज़्यादा मैदनी भाग पाए जाते हैं यूरोप माधीब में आपको यह दिखरा हुआ अफ्रीका में सबसे अफ्रीका में उसके संपूर छेटपल में सबसे ज़्यादा पठारी भाग पाए जाते हैं अफ्रीका माधीब में भी एशिया माधि पर आंगे कुछ important question है अफ्रीका एक मत्र ऐसा माधि 25 जिसके जिस से कर्क भुमद्य और मकरेखा गोजरती है करक रेखा भुमद्य रेखा और कौन कौन सैरने घोजरती यह स्वेल सारी उपर मेरी यह मकर रेखा हुए हम एशिया एसिया बिसमताओं का माधिप है एसिया को बिसमताओं का माधिप कहते हैं दच्चरप्रिका पच्छियों का माधिप है औस्टेलिया को प्याशी भूम का माधिप भी कहते हैं अफ्रीका माधिप अंद माधिप कहते हैं इसको अंटार्ट का सुएत माधिप कहते हैं बिस्व के परवत जिसके परवत हैं आयोप आपको यह दिख रहा होगा इसके निम पर यह परवत जमीन जब जमीन के अंदर का मेगना लगवग दो हजार मीटर के उपर जमता है तब परवतों का निर्माण होता है परवतों का निर्माण कैसे होता है जो जमीन में से मेगमा निकलता है वो दो हजार मीटर के उपर जमता है तो परवतों का निर्माण होता है परवत बिशुक के भू भाग का 26% भाग गेरे हुए हैं परवत बिशुक के कितने भाग गेरे हुए हैं 26% और परवतों पर बिशुक के अब एक परसेंट जन्संग क्या ही निवास करती है परवतों पर बिशुक के कितनी जन्संग क्या निवास करती है 1% कनाडा के राज बिर्टिस कोलम्बिया को परवतों का सागर कहा जाता है कोशन आए कड़ंप सागर कि से कह जाता है क्या बताएंगे हम लोग कनाड़ा की राज बिर्टिस कुलम्बिया को परवतों सागर कहा जाता है आपको यह दिख रहा हुआ एटलस रोकी एंडीज हमाले ग्रेट निकुबार यह देखिए रोकी परवती यहां पर एटलस इधर है इस केनड़ेवियन यह हमाले इधर है ग्रेट डिवाइड रेंज यह यहां पर है एंडीज इधर है ठीक है तो सबसे बड़े जो वो है वो कोन है एंडीज उसके बाद रोकी रोकी के बाद हमाले हमाले के बाद ग्रेट डिवाइड रेंज नेक्स देखती है मांट मैकले मांट एलबरश मांट एक अंगवा किली मंजारो आपको दिख रहा होगा ये ये एलबरश है ये मांटेन मांटेन की लिम्बाई कितनी है 8850 मीटर और ये उपना किली मंजारो है ये एक अंगवा है आलपस परवत माला मद्द यूरोप की सबसे बड़ी परवत माला है ये है परवत सेंडी फ्रांस आश्टेलिया जर्मनी और स्वेजर लेंड में फैली हुई है कहां कहां फैली हुई है स्वेजर लेंड में फैली हुई है इसी परवत से रायन नदी निकलती है जो जर्मनी और नीदर लेंड से बैती हुई उत्त्री सागर में गिरती है कहा पह गरती है उत्तरी सागर में आलपस आलपस के पास कौन सी नदी है रायन नदी है यह और चाहे होगी को थोड़ा हम आपको जुम करके दिखाते हैं यह आलपस परवत है यहां से यह रायन नदी निकली है यह देखिये अलपस परवत परवत जो हैं अलपस परवत माला ब्लैक फोरेष्ट परवत पाइड मॉन्टे नवांटैन ब्लैक दिक इस लगरां परवत डेक नेवसबर्ग परवद कनल परवद मांट टिटलिस परवद एपी नाइल परवद सब के बारे में हम आपको क्रमबाइल बताएंगे ब्लेक फॉरेस्ट परवद यह जर्मनी में रायन नदी के पश्चिम तट परिष्टेत हैं है ब्लेक ब्लेक फ्ॉरेस्ट परवद यह देखिए महापको लेक परवत के तरधे है पश्मीत अच्छे का तो में सिस von के को कि अरूस के बार दाता मिए भाई बांटेन ब्लेक यह दोनों परवत सहींक तुराज अमेरिका में इस्तित्ष्टेसे नहीं ए दोन-सhas अमेरिका में ये दोनों-सन्क प्राज अमेरिका में चते दें यह ब्लेक परवत है यह भायट परवत है ठीक है नेक्स्ट कोश्चन मेरा अरकाइनोमा परवत यह परवत सेंडी भारत और मेंमार के बीच सीमा निर्दारित करती हैं अरकाय नुमा जो परवत हैं भारत और मेंमार की बीच ठीक है भारत की राइदानी नई दिली मेंमार की ना पीता हो मेंमार में अभी प्रिजेंट में कौन सा वो आया था जो इसका नाम मतलब तूफान का नाम मेंमार ने डखा तो काती में तो काती ठीक निदारित करती है मांट विक्टोरिया इसकी सर्वोच परवत चोटी है मांट विक्टोरिया इसकी सर्वोच चोटी है अरकाई नुमा परवत आपको दिख रहा हुआ यह अरकाई नुमा परवत यहां पर है उसके बाद गोलन की पाड़ी ये परबस सेरी इस्ट एसिया में पढ़ती है ये सीरिया और इज्राइल के भी शीमा निर्दारित करती है सीरिया और सीरिया की राज़दानी दमिस्क इज्राइल की येरूशलम इज्राइल नेभी गांजा पट्वार्र पति पर हामला किया था, इज्राइल नहीं, इज्राइल की संसते निशीट, इज्राइल के इस बाद़ी में विडिया की थि कि यह गोलन की पाड़ी आपको दिख रही होगी में गोलन की दो इस डालोर गोलन चीए इसको सिरिया के भी sixальную सेमा निर्दारित करती है अब दच्छरी अलपास परवत मि द्रेक नॉनेंसबर्ग परवधक दच seuच परवत है यह आपको देख रहा होगा यह देखिए तद च्थडीयाल पसप्रवुत है यह डेकनेस पर गया कि उसक्कियाद मेरे नेक्ट सब्सक्राइब परवत कुंप्राइब कोले को तो किस परवत को आ हैनल परवत को मांन्न टिट्र स्विजन लेंड में स्थिति एक ज्वालम की परवत है, मांट टिट्र रिस कहां है। स्विजन में यह आपको देख रहा हुगा है, एक की, सबने लेड गभिन कु है कि यह कुन नुले टिट ले झार हुआ कि अधर नश्ट रहे है मिरा है है एप नाइन पर्वत है एप neshते थे इसका जो आ का रहे है वो नीचे इट जैसा है और उपर 9 जैसा है यह पर यह टाइप में उपर 9 जैसा लगता है नीचे इट नुम आ है एपाइन पर्वत का आकार कुछ इस तरह दिखाई दीता है जो आपको इस चित में दिख रहा हुआ एपाइन पर्वत कहा इस तते है इटली में इटली की राज़दानी रोम उसके बाद फ्रांस इस्पेन और स्वेजलेंड से किन पर्वतों से अलग होता है कि इसमे से और स्वेजलेंड पर्वत माला से इलग होता है रं कर दो इसमें जर कर दो दो जर टो रंसे क्या होगा पिरे नीज परवत और जर से जूरा परवत यानि कि आपको दिख रहा होगा यह हम जूम करके देखाते हैं तो वह आप और एह दो ये देखिए ये पीनेरी प्रबद माल आया है यहां से इस पेन और फ्रांस के बीच में और जुप फ्रांस सोउजर की में जूरा है यह इतरी जूरा है ठीच है सोउजर जांसे इसpoint जांसे लिकाпонASE दू कर दिया वह इस existed इसका पा और ना चुराल यह तो पेरेन नीज परवत हो गया इसपहन का कि कि अ कि निएस्ट कोजिशन ईवह वलत परवत और कि यो वल इव वलक परवत और और प्राचिंग परवत यानि कि युवह वा वलत परवत कौन-कौन से एंडीज हमालय ए sucks dog की आल प्राचिन परवत कौंसे अराबली परवत आलपेशियन परवत ब्लैक फोर Tik M परवत ब्लैक माउंटन का अधारड है ब्लैक फोरेस्ट परवत किसका ब्लैक माउंटन अब जो भी हमने आपको समझाया से रिलेटिट कोश्चन हम आपको कराने के लिए जा रहे हैं आपको ये वीडियो एंड तक देखना है तो आपको जैसा कि हमने बता है सबसे ज्यादा है एसिया महादीप का सबसे कम किस का है और च सबसे कम इसाद ל-3 को मत llev सकते जाए जो पी ओप्षन है मेरा ठीक है है फिर उसके पार मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी बुम्यों को का माहधी औस थेलिया माधी सबसे बड़ा थीश्या माधी सबसे छोटा माधी औस थेलिया माधी कर दिशी सबसे चोटा पयासी वुम्यों का माधिक कुन सा offerings थे fact nive कर ऊसकी औरको नेस्ट कहिंवे का निच्जुक्षमीशी और कंश्टर्णिक किसे कहते हैं से सज्य कास्ट किसे कहते हैं एश्य माधिप को गएते हैं निम्लेक्त में से किस्ट माधिप से होकर करक विश्वत यह से मकर नेक्श वोशन मेरा दाच्छिड अमेरिका महादीप का सर्वोच परवत शिकर कौन सा है इसका अंसर मेरा होगा वी मां। एक कांग गुआ उसके बाद next question अफ्रीका माधीप का सर्वोच परवस्थिकर कौन सा है Mount Kilimanjaro अफ्रीका माधीप का कौन सा है Mount Kilimanjaro यूरोप माधीप का सर्वोच परवस्थिकर कौन सा है Mount Elbridge यूरोप माधीप का सर्वोच परवस्थिकर कौन सा है Mount Elbridge पॉज्जन, यूरोप की एक परवस्तिरंगला कुन सी है, आलपस, किस माधिप में एटलस परवत इस्दित है, एटलस परवत किस माधिप में इस्दित है, अफ्रीका माधिप में, अंद मादीप किसे कहते हैं अफ्रीका मादीप को कहते हैं विस्ट का दूसरा सबसे बड़ा मादीप कौन सा है अफ्रीका मादीप है पहला कौन सा है एसिया मादीप है सबसे चोटा कौन सा है औस्टेलिया मादीप नेम लिखित में से नेक्स वोशन पंद्रवे नममर नेम लिखित में से किसे परवतों का सागर का जाता है British Columbia को परवतों का सागर British Columbia Next question बिश्व की सरबादिक लंबी परवत स्रंकला कौन सी है ND'S है Next question परवतों पर विश्व की कितनी प्रशत जनसक्या निवास करती है, कितनी करती है, 1% Next question मेरा, इस्तल मंडल के कुल छेतपल के कितने प्रशत भाग पर परवतों का विश्तार पाया जाता है, कितना है, 26% परशेंट नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट रखते हैं और यूरोब आए ऑस्टेलिया माधीप और यूरोब के निनेश्ट कोशन वाइट परवत पाए जाते हैं कहां पांगे जाते हैं स्वाइक राज अमेरिकामे है नैक्सto अरकाई नोमा की जिस देश में स्ट्वर है मैंमार में मैंमार की capital ना पी ताओ में मार ने किस उसका नम रखा है कौन से तूफन का तो काति का क्र नेस्ट कोश्चन मेरा ब्लैक फॉरेश्ट परवत स्थ स्थित आई जर्मनी में नेस्ट कोश्चन हिमालेब पर पर वस्रंकला किसका उधारण है बलित परवत का परवत रंकला किसका उधारण है बलित परवत का नेक्ट कोशन निम्लिकित परवतों में से कौन रायन नदी के किनारे अवस्तित है ब्लैक फॉरेस्ट रायन नदी के किनारे कौन इस्तित है ब्लैक फॉरेस्ट ब्लेक फॉरेश्ट किस साइड में है पश्चमी साइड में है नेक्ट कोशन ब्लेक परवत अवस्तित है यूए ही में नेक्ट कोशन जो परवत सेड़ी अन्य से भिननेवे हैं कौन सी है आलपेशियन आलपास एंडी जमाले नहीं है आलपेशियन नेक्स कोशन पैनाइन यूरोप यानी आलपेशियन अमेरिका में और अराबली भारत का उधारण है पुरानी परवस लंकला के पुरानी परवस लंकला के नेक्स कोशन बिस्की निम्न लिखित निम्न परवस लंकलाओं को उनकी लंबाई के अब रोई अब रोई क्रम में रखिये तता नीचे दी गए कूट से सही उत्तर का च्छैन कीजिए तो अब रोई का मतलब बढ़ते से घटते हुए क्रम में ठीक है? आजरवली बढ़ते क्रम में अ बढ़ा आता है? आ तो बढ़ा छोटे से बढ़े की रूप में divine range ठीक है, next question मेरा, डेकेंस वर्ग परवत है, दच्छिळ अफ्रीका में, कहां पर है, डेकेंस वर्ग, दच्छिळ अफ्रीका में, next question, निम्लेकित माधिपों में से, किस में देशों की संक्या सबसे अधिक है, कौन से में है, अफ्रीका महाधीप में, यह हमने आपको स्रूम में बतायती दिस, Mount Titles इस्तित है, Mount Titles कहा इस्तित है? सोजेल लेंड में, Golan Heights इस्तित है, Madhpur में, कौन सा सबसे उचा परवत है? Mount Everest, Rocky Andige Atlas Alpes Himalay, आधि किस परकार के परवत है? बलित, किस परकार के परवत हैं बलित परवत हैं निम लिखित में से कौन महादीब छेतपल के अनुसार सबसे बड़ा है अफ्रीका महादीब फ्रांस सता इस्पेन के बीच सीमा बनाने वाला परवत है फ्रांस और इस्पेन फ्रांस यानि कि रा और रा ना चुरा लिया था इस्पे सम्मेलित करना है आपको इसका अंसर होगा मेरा ए फर्स्ट का कोशी को कहां इस्तित है यह मेरा है उस्टिलिया में उसके बाद मैकिनले उत्री अमिरिका में एलबुरुस यूरूप में क्लिमंजारो अफ्रीका में नेश्ट कोशन नीचे दिये गए कूट से महाधीपों को छ सभी अब रोई करम में चुनिए सभी अब रोई करम में आपको चुनना है तो सबसे पहले कौन सा आएगा आफ्रीका उसके बाद दच्छी अमेरिका उसके बाद यूरूप सबसे छोटा और सबसे बड़ा एश्या माधी आई होप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी झाल